गूड मॉर्णिंग औल इस्टुटेंट्स अपनी काई संख्या 9 उसमें चैप्टर 35 का जिसका नाम था जनेटिक्स एंड जिनोमिक्स उस चैप्टर में हम मेंडल की सब्दावली पट रहे थे उस सब्दावली में हमने कुछ पॉइंट्स पड़े थे फर्स्ट जो पॉइंट था वो जीन था और मेंडल जीन को क्या समझता था कारक यह कल्बा ने बताया था सेकेंड पॉइंट था जिनोम थर्ड पॉइंट था केंदरक पर रूप फॉर्थ पॉइंट अपना था ए लिंग गुण सुत्र वा लिंग गुण सुत्र और मनुश्य के लिंग का निर्दारण कौन से गुण सुत्र करते हैं लिंग गुण सुत्र करेंगे और पांच नमर का अपना जो बिंदू था वो था जीन पर रूप वा लक्षन पर रूप उसे next tree आपको लिखना है छहनिमर बिंदू छहनिमर बिंदू में क्या लिखना है आपको देखो adding है अपनी जनम जात एवं ए जनम जात विशे सक विशे सक का अर्थ है यहां लक्सन जनम जात नाम आ रहा है ऐसे लक्सन जो जनम के समय माता पिता से प्राप्त है या कोई भी मनुष्य है या परकरती में कोई भी जीव है उसको जो लक्सन जनम के समय माता पिता से प्राप्त होते हैं वो जनम जात लक्सन होते हैं तो definition क्या लिखे हैं? वे लक्षन जो वेक्ति को माता-पिता से प्राप्त होते हैं, तथा जो जनम के समय से ही उसमें उपस्तित होते हैं, इसे लक्षनों को जनम जात लक्षन कहते हैं, जैसे यह भी बताया है, यह लक्षन आगामी पीडी में वनसानूगत होते हैं, आप अपने गौव में आप अपने परिवार में आस पास में देखते होंगे कई वेक्ति लंबे कदवाले होते हैं तो उनकी संतान भी लंबे कदवाली होती है कई वेक्तियों की आखें निली होती हैं तो उनकी संतानों की भी आखें कुछ की निली आखें होती है तो यह जनमजात लक्षन है, कुछ रोग हैं, जैसे हिमोफिलिया रोग, सिकल सेल एनीमिया रोग, यह जो रोग हैं, यह कौन से हैं, जनमजात रोग हैं, जो जनम से ही माता पिता से संतान को प्राप्त होते हैं, तो यह आपको डेफिनेशन समझ में आयोगी, वे लक्षन जो वेक्ति को माता पिता से प्राप्त होते हैं तथा जो जन्म के समय ही उसमें उपस्तित होते हैं ऐसे लक्सनों को जन्म जात लक्सने कहते हैं इसका जश्ट आगे जो बताया है ए जन्म जात विशे सक मनि ए जन्म जात लक्सन तो ये कौन से होते हैं देखो जनम के बाद अगर वातावरन से या वेक्ति स्युम अर्जित करता है वो लक्षन कौन से होते हैं ऐ जनम जात लक्षन जैसे मैं एक बात बता हूँ आप जनम के बाद किसी लड़के का पैर कर जाता है तो वो लंगडा हो गया वो एक एजनम जात लक्षन हो गया किसी के एक आँख चली जाए वो भी एक एजनम जात लक्षन हो गया या यह कहें जैसे आप डेली अक्सर साहिज करते हो और एक दिन पहलवान की तरह बन गए तो वो भी एक कौन सा लक्षन आपका एजनम जात लक्षन मनि कायने का रता है, जनम के बाद वातावरण यह श्यौम द्वार अरजित जो लक्सन है, वो ऐ जनम जात है। जैसे definition क्या लेकिये मनें? वे लक्सन जो वेक्ति को जनम के बाद वातावरण से प्राप्थ हो, या जीवन का आल में श्यौम अरजित करता हो। एजनम जात लक्सन कहलाते हैं जैसे पहलवान या टांग के तूटने से उत्पन लंगड़ापन या आँख के फूटने से अंदापन कान के पर्दे के फटने से बहरापन ये सभी एजनम जात लक्सन हैं अब ये जो लक्सन हैं वो वनसानुगत नहीं होते हैं एजनम जात लक्सन वनसानुगत नहीं होते हैं ये एक तरह के उपारजित लक्सन हैं जो जनम के बाद प्राप्त हुए हैं जैसे अगर किसे के माता पिता दोनों ही पैर से लंगड़े हों तो उन से उत्पन संतान उन से उत्पन संतान दोनों पैरों से सही होगी अर्थार्थ उस संतान में लंगड़ापन नहीं होगा तो इसलिए ये कह सकते हैं ये लक्षण वनसानूगत नहीं होते हैं एक पिड़ी से दूसरी पिड़ी में गमन नहीं करते हैं कौन से एजनमजात लक्षण और ये लक्षण एक परकार के उपारजित लक्षण होते हैं आगे देखो इसमें क्या लिखा आपने जैसे अभी मने एक पंकती बताईए ये लक्सना अगामी पीड़ी में वनसानुगत नहीं होते हैं आप समझ गए होगे जैसे एक एक्जम्पल उड़ते हैं जैसे एक्जम्पल है एक लड़की पैदा हो गई और जो जो वो बड़ी हो गई तो उसने अपना नाख है कान है वो छिदवा लिए क्या वो कभी मा बनेगी तो उससे उत्पन संतान के भी ऐसा होगा क्या नहीं होगा ना या एक पुरूस है वो बार बार में अपने डाड़ी बनुआता है तो ये भी एक उपारजित लक्सन है क्या उत्पन संतान के कभी डाड़ी नहीं आएगी तो ये सभी जनमजात लक्सन है अगला बिंदू हबना युगम विकल्पी देखो एडिंग क्या बोलती युगम में विकल्पी युगम का आरत होता जोड़ा और जोड़े में दो विकल्प होते है युगम का आरत क्या होता जोड़ा युगम एक युगम मानि जोड़ा उसमें दो विकल्प होते है तो इसके डेफिनेशन क्या है किसी भी प्राणी में एक गुण को नियंतरित या विवेक्त करने करने वाले जीन किसी भी प्राणी में एक गुण को सवरूपों को किसी भी प्राणी में एक गुन को नियेंतरीत या अभी वेक्त करने वाले जिन के दो व्योक्रियासि सवरूपों को यूग कमकनि कल पी कट है थैड़ व्यूप्ष कर था भिन भेन भिन सवरूप परभावी हो सकता है दूसरा फैस अपर वह सकता है एक हो सकता है जैसे मैंने यह पंकती नोट किये हैं सामाने तब परतेक जीन के दो सवरूप होते हैं कि एक परभावी दूसरा एक परभावी होता है नई अपनी है कि सम्युकुमत जी वे विश्टम युकुमत जी होमोजाइगस वे हिट्रोजाइगस ये क्या होते हैं दखो सम्युकुमत जी सम का अर्थ समान युकुमत जी मनी युकुमक जब दोनों युकुमक समान हो तो उसे क्या कहेंगे हैं सम्युकुमत जी जैसे Capital TT लिख दे Small TT लिख दे तो वो क्या होगा Sum युगमजी का example होगा जैसे अभी इसकी second प्रिवास और भी लिखे होने एक तो ये प्रिवास देखो आप नाम से ही लिख सकते हो Sum मानी, Sum मानी, Sum मानी जब दोनों युगमजी क्या हो समान या इसकी second प्रिवास और जब एक जीन के दोनों विकल्प समान जब एक जीन के दोनों विकल्प समान हो तो उसे क्या का होगा आप Sum युगमजी कहलाता है जैसे सुद लंबा सुद बोना जैसे सुद लंबा सुद बोना Sum युगमजी जब एक जीन के दोनों विकल्प ऐसमान हो विस्वम युगमजी कहलाता है जैसे संकर पादप जैसे केपिटल टी और स्मॉल टी यह दोनों समान नहीं है ना एक तो केपिटल एक स्मॉल है तो विस्वम युगमजी जब एक जीन के दोनों विकल्प ऐसमान हो अगर दोनों समान हैं तो संभूम जी जैसे ओपर एग्जामपल दिया हमने capital TT या small TT जब एग जिन के दोनों विकलफ ऐ समान हों तो उसे भी सम्भूम जी करते हैं जैसे capital T और small T कौन से पाधब की बात चल रही है संकर पाधब की बात ही चल रही है अब नो नमर बिंदु हम पढ़ते हैं देखो क्या है बिंदु संख्या नो बहुत ही इज़ी है संकरन एवं संकर तो संकरन एवं संकर संकर आजकल खेता मां बाजरो का रहा क्यों है तो देशी बाजरा को नाम सुने ओगो थे एक संकर को सुने ओगो संकर के आइट बहुत ज्यादा जो और संकर के आइट कम हो है तो संकर जो बाजरो है बो लंबा पादप और बोना पादप बाग का बेच को मिश्रान है तो दोन्या का गुण क्यों होगा अलग लग होगा तो आकी प्रिवासा क्या होगी जब दो विप्रियासी लक्षनों विप्रियासी का अर्थ है भिन भिन लक्षनों जैस एक तो लंबा पादप और दूसरा कैसा हो गया बोना पादप भाई यह प्रियासी का अरत है बिन बिन एक तो लंबा पादप और एक बोना पादप जब दो यह प्रियासी लक्षनों वाले सम्युकुमजी तो सम्युकुमजी का अरत है एक साइड में तो आप लोगे केपिटल टीटी और एक साइड में कहलोगे small tt तो capital tt है वो तो है लंब्य पादप और small tt है वो है बोना पादप इनके बीच आपको क्या कराना है क्रोस तो उसे उत्पन जो संत्ति है वो क्या है संकर इस किरिया को क्या कहेंगे संकर दुबारा सुना संकर पादप किसे कहें तो खेत में हम बाजरा दो टाइप का उगाते हैं एक तो देशी बाजरा जिसके आइड काफी होती है एक जो दूसरा बाजरा उगाते हो आप संकर बाजरा जिसके आइड काम होती है अब संकर बाजरा की उत्पती कैसे होई तो देशी बाजरा लंबा है और एक जो बाजरा होता है कुछ से देशी बाजरा की पादप होते हैं वो छोटे रह जाते हैं जिने बोलते हैं बोनने पादप तो लंबे पादप और बोनने पादप के बीच करोज कराए गया तो दोनों के लक्षन भिन भिन हो गए उनके बीच क्रोश कराया तो एक नई संतती आई जिसे आप क्या कहोगे संकर तो डेफिनेशन में भी ये बताया है मैंने जब दो विप्रिया से लक्षणों वाले सम्यूगमजी जनक जिवों के मद्दे क्रोश कराया जाता है मैंने दोनों के लक्षण तो अलग लग है लेकिन सम्यूगमजी है सम्यूगमजी कहा रहता है केपटल टीटी और स्मोल टीटी करोश कराया जाता है तो उसे प्रात संतती जिवों को संकर और किरिया को क्या बोलते हैं संकरन कहते हैं दस नमर बिंदू है अपना एक संकर संकरण जब एक जोड़ी विप्रियासी लक्षनों वाले सुद जनकों के मद्दे करोष कराया जाता है तो उसे एक संकर करोष करते है अभी मैंने उपर जो डेफिनेशन में बताया है जिसे सुद लंबे का परती का है केप्टल टीटी सु तो लंबा है रेक बोना है दोनों के गुण बीन बीन है करोष करायें तो एक संकर संकरण होगा नेक्सिट अपना दीव-संकर-संकरन तो एक संकर संकरन की जो डेफिनेशन ना उसमें एक जोडी है इसमें आप क्या नाम लिख दो कि दो जोडी प्रीवासा सेम ही है जब दो जोडी विप्रियाशी लख्सनों वाले सुध जनकों के मदे कर रोस करे जाता है तो इससे दीव संकर क्रोस करते हैं जासे इसमें इंघ्जाम्पल मैंने लिखा है कर पिंद लेग्जर का प्रतीक येलो है ये लोग थे लिखते हैं तो क्यपटल वाई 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 पिले का और गोल राउंड गार्थ क्या होता गोल तो इस केपटल आर ओर वाले पोदे वह हरेव जुरिदार सम्युम्जी तो यहां देखो पिले का केपटल वाई वाई लिया ना तो अमेशा इसका ए परभावी लक्सन लेंगे ना तो इस मॉल वाई वाई लेंगे से शंक्रण करवा ना तो एक संक्रण परीवा साद से संप्रिक संक्रण्ति को नियुकिका है पर्बावी वह से परबावी लुक्षन तो आए बहुत ही जीपरिवास ही वे लक्षन जो FNPD में परकट होते हैं उन्हें परभावी लक्षन और जो लक्षन FNPD में परकट नहीं होते हैं यहाँ परभावी लक्षन यहाँ आपको definition सीखनी है आगे हम एक संकर संकरन पढ़ेंगे वहां बताऊंगो FNPD क्या होती है परभावी लक्षन कौन से होते हैं वहां आपको अच्छी तरह विस्तार से समझाए जाएगा तो आपको यहां यह याद रखना वे लक्षन जो FNPD में परकट होते हैं परभावी और वे लक्षन जो FNPD में परकट नहीं होते हैं उन्हें परभावी लक्षन कहते हैं नेक्स्ट अपना एडिंग आई यह नई मेंडल के दुवारा अध्यन के लिए मत्र के पोद्वे का चैन कि मेंडल ने मत्र के पोद्वे का चैन क्यों किया और किसी पादब का क्यों नहीं किया तो उसके कुछ पॉइंट्स हैं पहले तो आपको यह होना चाहिए कि मत्र का वेगयनिक नाम या वानस्पतिक नाम होता है पाईसम शेटाईयूं अब इसने देखो आवनियाम बासाम बात करें मत्र के पोद्वे को क्यों चुना एक तो मैं मेरे पॉइंट्स बता रहा हूँ जी वे में जो पॉइंट्स बता रहा हूँ धियानपुरुक सुने एक तो यह पादब एग वर्स होता है ठीक है इसे कहीं भी आप उगा सकते हो थोड़ी सी जगह में मत्र के पादब उगा सकते हो आप जैसे गंडले मी उगा सकते हो किसी बगीचे मी उगा सकते हो एक झोटीती सी क्यारी बनाकिसcono में एक इसके जो पूस्प होते होते हैं अब दिवलिंगी पूस्प ऌते हैं तो इस komt आपने सौफ प्रागण और परहसे पड़ागो में आश endeरा ie के रिया हो जाती है एक इसमें नई बात क्या है कि इसका जीवन काल बहुत ही अलप होता है और जल्दी सी अपने को उत्पादन प्राप्ट हो जाता है एक नई बात इसमें मतर के पोधे में अनेक विप्रिया से लक्षन पाया जाते हैं अब देखो मैंने इस नोट्बुक में क्या पूट अप किये हैं वो आपको एक एक लिखने हैं इसके पुस्प बड़ेवाद दिवलिंगी होते हैं देख्योंगे आपको प्रेक्टिकल अगरवाय था 11 मैंने मट्र के पुस्पों का तो पुस्प याद आ रहा होगा उसका तो इसके पुस्प रहत होता सो प्रागण लेकिन हम पर्प्रागण भी इसमें करा सकते हैं एक पुस्प के प्रागण लेकर दूसरे पुस्प पर इस्तानांद्रित कर सकते हैं तो ये पर्प्रागण इसमें संभव है वी पुस्पन क्या होता है तो मट्र का पुस्प है वो दिवलिंगी होता उसकी वर्तिकागर प्रीपको होने से पहले मटर के पुस्प के साथ दिवलिंगी है तो उसकी वर्तिकागर प्रीपको होने से पहले चीम्टी की साहिता से उसके पुंकेशरों को हम अलग कर दें उस परकिरिया को बोलते हैं वी पुस्पन बोँछ शे खींज़ा को तर-वि का अलग करना पुस्सन का अलग करता है यहां पूंकेजर को मतरगे द्यूश की पूस्प से या चेमटी या कहंचि की साहता से यह किरीया हम कर सकते हैं कब जब वर्तीका अगर अपरिणी पस्टेज में हो से तो यह पूच्न का भी मानि अलगदना पूच्षन मानि पूंकेसर को किस की साधत आज प्षैक्ट करना गमले में भी उगाए जा सकता है स्फश्र हिच्त अनल बूह इस पोड़ कल बहुत अलब होता है अदमतर का पोड़ा एक वर्शी साहख है मटर के पोदे मैंने एक विप्रिया सिलक्षन पाए जाते हैं इनके पुस्पों में सव प्रागन की किरिया होती है तो ये कुछ से पॉइंट्स थे जिसके अधार पे मेंडल ने मटर के पादप का चैन किया था सभी स्टुडेंट्स वीडियो को एक बार देखें इसके नोट्स लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें लाइक बहुत कम आते हैं यह मैंने नोट किया है तो अधिक से अधिक लाइक आने चाहिए और सब्सक्राइब करें ओके ठेंक यू ठीक है और ध्यान पता नहीं क्या पता अगस्त तक अपनी स्कूल अगस्त में ओपन हो जाए तो यह अपने दिक्कत नहीं रहेगे ओनलाइन वाली लेकिन यह जो चेप्टर है आपको complete यूटूब पे मिलेगा और यूटूब पे आपको पढ़ना इसको